टॉप फोर एमुलेट डिस्प्ले एंड सूपर एमुलेट डिस्प्ले स्मार्टफोन अडर 20 थाउजन सो हेट नमस्कार दोस्तों सुआग थे आप सभी का कैजट्स दुनिया पर अगर आपको स्मार्टफोन पर कॉंटेंट कंजियूम करना अच्छा लगता है एक स्मार्टफोन चेलाने में और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करिए ताकि आपको फ्यूचर पी अप्डेट भी मिलती रहें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं अगर हम बात के नहीं लिश्ट के फर्स्ट स्मार्टफोन के बारे में तो वो आता है स्वामी की तरब से मी 11 आई स्मार्टफोन और यह जो स्मार्टफोन है जब लॉंच हुआ था तत्त अकरीमन यह स्मार्टफोन 30-32,000 के प्र इस स्मार्टफोन के स्पास्पीकेशन की तो यहां पर आपको देखने को मिल जाता है प्रफॉमेंस के लिए मिडेटिक डामेंस्टी 920 का चिपसेट जो की 2.5 गीगाच पर क्लॉग एक ओक्टो को प्रासेसर है और यहां पर आपको 6GB की रैम सपोर्ट देखने को मिल जाती है तो इस स्मार्टफोन को यूज़ करने में आपको काफ़ी अच्छा स्मूद एक्सपीरेंस फील होगा विकाज आप 120 है रिफ्रेश्ट रपोर्ट और इस क्रैचेश की भी आपको टेंसन नहीं लेनी है इस स्मार्टफोन में विकाज यहां पर आपको देखने को मिल जात है और जब भी आप इस कैमरे से वीडियो को रिकॉर्ड करने जाओगे तो आप मैक्सिम्म फॉर के क्वाल्टे में 30 पर अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं सामने वाले कैमरे की बात कर दिया तो 16 मेगा पिक्सल का आपको एक सामने की तरफ से इंसर देखने को मिलता है जो की सपोर्ट करती है 67 वाट की टर्बो चार्जिंग को तो अबर आपको 20,000 के बजट में कोई बड़ी है स्मार्टफोन खरीदना है जिसमें डिस्पले तो अच्छी हो ही और बाकिसारी स्मार्टफोन की तरफ चाह सकते हैं तो यह तो रहा है माई लेश्ट के स्मार्टफोन की स्पास्फिकेशन संड फीचर अब बढ़ते हैं स्मार्टफोन के तरफ से कंड़ वाले स्मार्टफोन है वह आधा रियल में के तरफ से 9 pro प्लस 5G स्मार्टफोन और इस स्मार्टफोन को आप ग्रैब कर सकते हैं 20,000 गया कर बजट में बट कभी कभी आपक 9820 का सेम चिप जिसा कि पिछले स्मार्टफोन में था और यह जो प्रॉसेसर है वो एक ओक्ताकोर प्रॉसेसर है जो कि 2.5 गीगाज़ पर क्लॉक्ट है और यहां पर आपको 6GB की रैम सपोर्ट देखने को मिल जाती है वहीं अगर हम बात करें से स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पास्पिकेशन की तो 6.4 इंचेस के एक सूपर आमलेट पनल आपको यहां देखने को मिल जाता है जो कि 1018-2400 पिक्सल्स का है और इसके साथ साथ आपको 90H का रिफ्रेशर्ट सपोर्ट देखने को मिल जाता है और गोरील लगरास 5 की प्रोटे विचस की तो यहां पर आपको ट्रिपल लियर कैमरा सेटप देखने को मिल जाता है जिसमें 50MP का एक प्राइमरी कैमरा देखने को मिल जाता है जहां पर आपको 20x तक की डिजिटल जूमिंग का सपोर्ट और दूसरा आपको 8MP का एक अल्रवाइड अंगल लेंस देखने को म सामने के तरफ आपको 16MP का एक सेंसर देखने को मिल जाता है जो कि 16MP का है और यहां से आप जब भी वीडियो को रिकॉर्ड करने जाओगे तो आप मैक्समुम 1080p में 30fps पर यहां से भी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं इसके अलावा कर हम बात करें बैटरी स्पास्पिके इसे प्रीजन में डिस्प्ले तो अच्छी आपको देखने को मिलते हैं इसके अलावा भी आपको इस स्मार्ट प्राइशंग की देखने को मिल जाते हैं स्मार्प STEEL यहाँ पर आपको देखने को मिलता है परफॉर्मेंस के लिए कोईल का मिश्टनापडगन 695 का प्रॉसेसर जो कि एक 2.2 GHz पर क्लॉग एक ओक्टागोर प्रॉसेसर है और इसके लावा आपको 6GB की RAM सपोर्ट देखने को मिल जाती है वहीं अगर हम बात करें डिस्प्ले स्प यहाँ पर आपको 120H का रिफ्रेटर सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा तो काफी बढ़ी है इस स्मार्टफोन में कुछ स्क्रॉल करोगे या कुछ भी यूज़ करोगे वहीं अगर हम बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफ फीचर की तो यहाँ पर आपको ट्रि और जब भी आप इस कैमरे से वीडियो को रिकॉर्ड करोगे तो आप मैक्समुम टेने टीवी में 30 अपिस पर अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं सामने वाले कैमरे की बात करिया तो 16 मेगा पिक्सल का आपको एक सामने एक तरफ भी सेंसर देखने को मिल जाता है और सामने एक तरफ सभी अपने टीपी में 30 अपिस पर अपने वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं बात करें अगर इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पासफिकरशन की तो 5000 देमेच की आपको यहां पे भी बैटरी देखने को मिल जाती है जो कि 30 वाट की टर्बो पावर चार्जिंग सपोर्ट के साथ आती है तो अगर बात करें इस स्मार्टफोन की पर यह स्मार्टफोन की प्राजिंग की तो तो तक्रीबन आपको यह स्मार्टफून देखने को मिल जाएगा 18-19,000 के बजट में अगर बात करें इस स्मार्टफून के स्पासफिकेशन की तो परफॉर्मस के लिए आपको यहां देखने को मिल जाता है जो की एक 2.5 GHz पॉक्ट एक उक्टोकॉर प्रासेसर है और यहां पर आपको यह जो प्रासेसर है वो 6GB RAM सपोर्ट के साथ आता है इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफून के डिस्प्लेश स्पासिकेशन की तो 6.38 इंजर्स की एक AMOLED पैनल आपको यहां पर भी देखने को मिलता है जिसमें 64 MP का एक प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है और दूसरे आपको 2 MP का एक डेप्थ कैमरा देखने को मिल जाता है विद एलेडी फ्लेश अड जब भी आप इस वीडियो को रिकॉर्ड करोगे न तो आप यहां से मैक्सिमल 4 की क्वालिटी में 30 पर अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं सामने वाले कैमरी की बात करिया तो 16 MP का आपको एक सामने की तरफ भी सिंसर देखने को मिलता है और सामने की दरस भी आप 1080P में 30 MP पर वीडियो उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं वहीं अगर हम बात करें इस स्मार्टफोन के मार्कट में काफ ज़्यादा सेल हुआ था और काफ अच्छी बेटिंग मिले थी उस स्मार्टफोन को तो उसी के सक्सेसर में इसे स्मार्टफोन को लांच करा गया है जर दिजरे पर आप इन में से किसी भी स्मार्टफोन को लेना है 20,000 के बजट में च्पको इस वीडियो स काफ़ी कुछ सीखनी को मिला होगा और काफ़ी information मिल गये होगी कावण साइज smartphone आपको बाय करना चाहिए यह कावण साइज smartphone आपको नहीं बाय करना चाहिए तो अगर आपको इस वीडियो को सिंप्ली करती है जैब लाइक और चैनल उप्सक्राइब तो इस वीडियो में इतन अब तक के लिए रादे रादे